नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी Special Education के अभ्यर्थियों का आपके अपने यूट्यूब चैनल Exam Tricky में। आज हम दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं शॉर्ट क्वेश्चन के Part-9 पर, यानी कि इसके पहले दोस्तों पार्ट 8 पार्ट जो हैं वो अपलोड किए जा चुके हैं और जिनका लिंक मैं आपको दे दूंगा दोस्तों इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप उन वीडियोस को देख लीजिएगा। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चंस आपको उन वीडियोस में देखने को मिलेंगे। और यह वीडियो जो है सभी स्टूडेंट के लिए, चाहे वह फर्स्ट ईयर का स्टूडेंट हो और चाहे वह सेकेंड ईयर का स्टूडेंट्स हो, दोस्तों सभी स्टूडेंट्स के लिए इम्पॉर्टेंट वीडियो है। वीडियो को अंत तक देखिएगा। चैनल पर नए थे तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, मगर वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। दोस्तों सभी अपने मित्रों के पास में वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, उनको भी जोड़ लीजिएगा साथ में और उनके भी अच्छे नंबर आने चाहिए। तो बात करते हैं पहले हम NCERT, क्योंकि आप सभी ने अपना जो प्रश्न पत्र है किस प्रकार से आएगा वह देख लिया होगा। और अब हम बात करेंगे NCERT, जिसको हम बोलते हैं राष्ट्रीय शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद। दोस्तों इसका जो फुल फॉर्म होता है आपके सामने दिया हुआ है दोस्तों, National Council of Educational Research and Training, जिसका दोस्तों गठन कब किया गया था या कह सकते हैं स्थापना कब की गई थी, तो 1961 में इसकी स्थापना की गई थी। सितंबर 1961 में इसकी स्थापना की गई थी। और इसका जो दोस्तों हेडक्वार्टर यानी कि कहाँ की गई थी, तो वो दिल्ली में इसकी स्थापना की गई थी, यानी कि हेडक्वार्टर जो है वो कहाँ है, दिल्ली में है। आगे अगर हम बात करते हैं RCI, सभी को पता है और सभी जितने भी स्टूडेंट जुड़े हुए हैं विशेष शिक्षा से वे RCI के बारे में बहुत ही बेहतर जानते हैं। तो आज हम बात करते हैं RCI की। और RCI दोस्तों भारतीय पुनर्वास परिषद, जिसको हम बोलते हैं रिहैबिलिटेशन काउंसिल ऑफ इंडिया, और इसकी स्थापना दोस्तों हुई थी, तो स्थापना हुई थी 1986 ईस्वी में। और संसद द्वारा इस अधिनियम को, भारतीय पुनर्वास परिषद अधिनियम को संसद द्वारा 1992 में पारित किया गया था। इसीलिए हम क्या कहते हैं, भारतीय पुनर्वास परिषद यानी कि रिहैबिलिटेशन काउंसिल ऑफ इंडिया 1992। और इसका दोस्तों मुख्यालय कहाँ है, आप सभी को पता है, दिल्ली में है इसका मुख्यालय। आगे हम बात करते हैं WHO, और मोस्ट इंपॉर्टेंट लगाइएगा WHO पर, क्योंकि आपसे इसकी फुल फॉर्म भी पूछ सकता है और इसका मुख्यालय भी पूछा जा सकता है। तो WHO यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्थापना 1948 ईस्वी में की गई थी और इसका मुख्यालय दोस्तों कहाँ है, जिनेवा स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय है। तो याद रखिएगा जिनेवा स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय है। अब हम बात करते हैं जो आपका राष्ट्रीय संस्थान है AYJNIHH, यानी कि जो इसका पुराना नाम है, और आप सभी को इसका नया नाम भी पता होगा, जिसको नया नाम नहीं पता है मैंने वीडियो अपलोड करके रखी है। और उस वीडियो का जो लिंक है मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जहां पर मैंने सभी संस्थानों के, सभी राष्ट्रीय संस्थानों के नए व पुराने नाम पर चर्चा की थी। और यदि आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो वहां से भी जुड़ जाइएगा। मैं लिंक जो है अपने टेलीग्राम ग्रुप पर भी सेंड कर दूंगा, वहां से आप उस वीडियो को देख करके समझ लीजिएगा कि किन किन राष्ट्रीय संस्थानों के क्या-क्या नाम रखे गए हैं, यानी कि जो नए नाम हैं और पुराने नाम, मैंने उस वीडियो में दोनों पर चर्चा की है। यहाँ पर बात कर लेते हैं Ali Yavar Jung National Institute for the Hearing Handicap. दोस्तों अली यावर जंग राष्ट्रीय श्रवण विकलांग संस्थान, जो जिसकी दोस्तों स्थापना कब की गई? स्थापना की गई आपकी 1983 ईस्वी में। और कहाँ की गई? तो दोस्तों मुंबई में इसकी स्थापना की गई। और अगर आपको अभी पता है इसका नया नाम, क्योंकि जो HI के स्टूडेंट्स हैं इनको सभी को नया नाम तो ज़रूर पता होगा, तो तुरंत कमेंट सेक्शन में छाप दीजिए, बता दीजिए कि इसका नया नाम क्या है और बिल्कुल सही छापिएगा। किसी भी प्रकार से अगर नहीं पता है तो आप गूगल पर सर्च कर लीजिए और फिर लिखिए, मगर लिख के बताइए, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं NIVH, National Institute for Visually Handicap. दोस्तों इस वीडियो से आपका 2 से 3 नंबर फंसने वाला है, ध्यान रखिएगा। इस वीडियो से 2 से 3 नंबर आपके पेपर में फंसने वाला है। सही से वीडियो को देखिएगा और क्वेश्चन को नोट डाउन करते जाइएगा। NIVH यानी कि National Institute for Visually Handicap, राष्ट्रीय दृष्टिबाधित संस्थान, जिसकी स्थापना की गई थी दोस्तों उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में, सॉरी दोस्तों 1979, उन्नीस सौ उन्यासी ईस्वी में की गई थी। और देहरादून और जो कहाँ पर है दोस्तों, उत्तराखंड में। तो दोस्तों National Institute for Visually Handicap, इसका नया नाम आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि इसका नया नाम क्या है। आगे हम बात करते हैं NIMH यानी कि National Institute for Mentally Handicap, राष्ट्रीय मानसिक विकलांग संस्थान। अब विकलांग को क्या कहा जाता है? दिव्यांग कहा जाता है। और इसकी स्थापना दोस्तों कब की गई थी? 1984 ईस्वी में की गई थी। कहाँ की गई थी? तो दोस्तों यह की गई थी आपकी सिकंदराबाद में। आगे हम बात करते हैं, इसका भी नया नाम आप लोग हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अगर नहीं पता है तो जो हमारी सभी राष्ट्रीय संस्थानों की वीडियो है वहाँ पर नए नाम और मैंने पुराने नाम बताए हुए हैं, आप उस वीडियो को देख लीजिएगा, आपका सब टोटली क्लियर हो जाएगा। याद रखिएगा 2 से 3 नंबर का यह टॉपिक आपका है। अब हम बात करते हैं NIOH की, यानी कि National Institute for the Orthopaedically Handicap. दोस्तों राष्ट्रीय अस्थि विकलांग संस्थान, स्थापना 1982 ईस्वी में और कहाँ पर? कोलकाता में इसकी स्थापना की गई थी, याद रखिएगा। अब आपको बताना है, जितने भी स्टूडेंट्स हैं इनको फुल फॉर्म बतानी है और याद रखिएगा फुल फॉर्म बताइएगा NIMH।
E P M D. दोस्तों इसकी फुल फॉर्म बताना है आप सभी को। कमेंट सेक्शन में जाइए और तुरंत लिखिए जाकर के निपमेट की फुल फॉर्म, और जितने भी स्टूडेंट्स हैं या बताएंगे कि निपमेट जो है वो कहाँ है, यह भी आपको बताना है। जिसको पता है तुरंत जाइए कमेंट सेक्शन में और बताइए जा करके। एलिमको के बारे में मैंने आपको पहले भी बताया था, artificial limbs manufacturing corporation of India. दोस्तों स्थापना इसकी 1972 ईस्वी में की गई थी और जो यहाँ पर लिम्स बनाए जाते थे, यानी कि जो कृत्रिम अंग बनाए जाने थे, वो शुरुआत हुई थी 1976 ईस्वी से। कहाँ से दोस्तों, कहाँ है यह? तो कानपुर उत्तर प्रदेश में यह आपका स्थापित है। इस प्रकार से आज के वीडियो में इतना ही, और मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए प्रश्नों के साथ, कुछ नई जानकारी के साथ। तब बने रहिएगा हमारे साथ, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और पढ़ते रहिएगा। सभी स्टूडेंट्स पढ़ते रहिएगा, जितने भी छोटे क्वेश्चन हैं, बड़े क्वेश्चन हैं, सबको अच्छे से, क्योंकि अब आपके पास समय बिल्कुल भी नहीं बचा है।